नमस्कार स्वागत है आपका आज की खबर में मैं हूँ आपके साथ रागनी पांडे राजीव खंडेलवाल की फिल्म प्रणाम आज रिलीज हो चुकी है और कल यानी की गुरुवार को फिल्म प्रणाम की पूरी टीम पहुंची थी लखनों के सिने पॉलिस मॉल में जहाँ पर फिल्म को लेकर एक प्रेस कॉंफरेंस का आयोजन किया गया इसी के साथ कल फिल्म का प्रेमियर भी था जहाँ पर मीडिया के साथ साथ फिल्म प्रणाम के लीड एक्टरस राजीव खंडेलवाल, समिक्षा सिंग और अनिरुद दवे से मिलने के लिए फैंस की भीर मौजूद रही रिलीस होते ही फिल्म प्रणाम ने अपनी धमाकेदार शुरुवात कर दी है कल फिल्म प्रणाम की पूरी स्टार कास्ट मौजूद थी लखनों के सिनेपॉलिस मौल में जहां पर राजीव खंडेलवाल, समीक्षा सिंग और अनिरुद दवे मौजूद रहे जुन से मिलने के लिए फान्स काफी उतसाहित दिखे इसके साथ ही फिल्म के डिरेक्टर संजीव जैसवाल और सेह निर्माता रजनीश रामपूरी अनिल सिंग नितिन मिश्रा भी मौजूद रहे और उन्होंने मीडिया से खास बातचीत की वही फिल्म के आक्टर्स ने भी फिल्म के बारे में और साथ-साथ फिल्म में अपने किरदार के बारे में भी मीडिया से बातचीत की फिल्म के डिरेक्टर संजीव जैस्वाल ने बताया कि कैसे उन्होंने इस फिल्म में असी के दशक की एक छलक दिखाने की कोशिश की है आप फुस्तों बहुत हो गए वह लाइन थी है ना आज सीनेमा से मिस हो गया आज मिस हो गया कि परिवार के साथ बैठ कर हम सिनेमा देखें अब पुराइब उसकल्ट दौर में आप देखिए हर फिल्म एक रिस्ते होते थे लिस्तों का अलग परिवासा होती थी दोस्ती होती थी हमारे में इलाही भी है और हनमान जी भी है वो कंप्लीट हिंदी सिनेमा यही था हिंदी बेल्ट बहुत चोटी सी है हिंदुस्तान में अगर हिंदुस्तान में देखिए तो हिंदी बेल्ट सबसें चोटी है लेकिन हिंदी इसने भी हिंदी बेल्ट है उसकी फीलिंस उस नहीं सिमिलारीटी नहीं है लखनौ में शुटिन एक्सपिरिंस रहा जो महमान नवाजी की जिस महमान नवाजी के बारे में सुना था हुआ में बरपूर मिली डेड़ महीन आमने बहुत मजे किये दिन में काम करते थे परिश्रम करते थे रात को अच्छा-चा भोजन आता थ अलग अलग जगाओं से आता था पूरा समर्थन था हर किसी का समर्थन था कोई भी ऐसी वाक्या नहीं हुआ है घटना नहीं गटी जो अप परिया हो लड़की का रोल है मंजरी क्यारेक्टर का नेम है जो आईएस ओफिसर बनना चाहती है और उसका सपना पूरा हो भी जात है लेकिन वह एक लड़के से प्यार करती है जो छोटे गर का है लेकिन उसका जजबा देखके उसकी लगन देखके वह उसको उससे प्यार हो जाता है लेकिन आजकल के जमाने का प्यार में यह भी पहले के जैसा ही है या फिर मैं कहूंगी आजकल भी यह सब होता है जरूरी करते हैं कि एक हम बन जाएंगे आइस फिर शादी कर लेंगे लेकिन उसके बीच जो दोरान ही एक ऐसा घटना हो जाती है जब दोनों के रास्ते अलग हो जाते हैं वो राजी का कैरेक्टर है जो अजे सिंग वो दीरे दीरे उसमें दूसरी जगा फस्ता ही जाता है गैंस्टर में दिखाते हैं वो कैसे उस चीज से बाहर आता है और कैसे मिलते हैं तो यह थी प्रणाम फिल्म की पूरी टीम जिनकों की आपने अभी सुना और फिल्म प्रणाम आज रिलीज हो गई है और रिलीज होते ही फिल्म ने धमाल मचाना सुरू कर दिया है और हमें उमीद है कि फिल्म ब्लॉक बॉर्स्टर होगी ऐसी खबरों के लिए बने रही आज की खबर के साथ नमस्कार्ण